यूगा लब्स और रेरिबल ने ओपन सी को ब्लॉक करने का किया फैसला स्केचर्स के साथ कोलाबरेट कर स्नूब डॉग लाँच कर रहे हैं फिर्स बिय वाईसी थीम्ड फुटवेर और बास्केटबॉल मेंस वर्ल्ड कप की एनेफ्टीज हुई लाँच स्नूब डॉग की पहली एनेफ्टी थीम स्नीकर कलेक्शन से लेकर बास्केटबॉल मेंस वर्ल्ड कप की एनेफ्टीज तक कई मसदार एनेफ्टी अपडेट्स मैं रुची शर्मा आपके लिए लेकर हाजर हूँ तो हो जाएए तयार एनेफ्टी वर्सकेस खास एपिसोड के लिए इसमें आपकी फेवरिट एनेफ्टी प्रोजेक्स की डीटेल्स तो होगी ही साथ ही हम एक स्पेशल गेस से भी पुलाकात करेंगे लेकिन सबसे पहले जानते हैं पिछले हफ़ते कैसा रहा एनेफ्टी मार्केत का हाल और्गस्ट के आखरी हफ़ते में एनेफ्टी सेल्स 14.06% गिरकर 91.86 मिलियन डॉलर्स पर रही हमेशा की तरह एनेफ्टी सेल्स में सबसे ऊपर रही एथिरियम जिसने एनेफ्टी सेल्स में प्रीज़ वीक के मुकाबले 13.87% की गिरावट दर्ज करने के बावजूद 56.35 मिलियन डॉलर्स सेल्स पर टोरी तो वहीं दूसरे पाइदान पर रही सोलाना एनेफ्टी जो 8.95% गिरकर 8.5 मिलियन डॉलर्स पर रही तीसरे चौथे और पाँचवे स्थान पर रही पॉलिगॉन, माइथोस और इम्मूटेबल एक्स लागतार तीसरे हफ़ते के लिए बिटकोईन एनेफ्टी साथवे पाइदान पर हैं जो 2nd position से सीधा 7th position पर आगरी है एनेफ्टी मार्केट की हवाब बदलने वाली है क्योंकि नमबर वन एनेफ्टी प्रोजेक्ट ने नमबर वन एनेफ्टी मार्केट प्लेस को ब्लॉक करने का बहुत बड़ा फैसला लिया है ओपन सी ने एक बाद फिर creator royalties को लेकर अपना रुख बदल लिया है ओपन सी ने एनाउंस किया है कि वो 31st August के बाद नई collections के लिए creator royalties को optional कर देगा ओपन सी अपने operator filter जो creator royalties enforced करता है उसे disable कर रहा है हाला कि कुछ collections के लिए royalty fees मार्च 2024 तक जारी रहेगी लेकिन उसके बाद तमाम sales के लिए ये fees optional हो जाएगी BAYC की parent company Yuga Labs ओपन सी के इस फैसले पर काफी नाराज है Yuga Labs ने Twitter पर ये announce किया है कि वो ओपन सी पर अपनी NFTs की ट्रेडिंग ब्लॉक कर रहा है ऐसे में Yuga Labs की कौन-कौन सी NFT collections इससे प्रभावित होंगी ये कहना फिल्हाल मुश्किल है Yuga Labs ने ये फैसला creator community को support करने के लिए किया है Yuga Labs ही नहीं बलकि पूरी NFT community OpenSea के इस फैसले की निंदा कर रही है Critics का मानना है कि OpenSea के इस कदम से सबसे ज़्यादा नुकसान उन छोटे आर्टिस्स को होगा जिन्होंने अपना business ही रॉयल्टीज के इर्द गिर्द क्रियेट किया है दूसरी तरफ OpenSea के CEO Devon का कहना है कि Creators अपने काम और कला को monetize करने के नए तरीके ढूड निकालेंगे Yuga Labs ने OpenSea पर अपनी NFT की ट्रेडिंग बैन की तो Rarible भी Creator Royalties के support में खुल कर सामने आई है Rarible ने एक नहीं दो नहीं बलकि तीन NFT marketplace को block करने का एलान कर दिया है एक तरफ जहां OpenSea ने royalties देने पर पल्ला चाल लिया है तो वहीं दूसरी ओर Rarible खुल कर royalties के समर्थर में सामने आई है Rarible ने ये statement दी है कि वो Creator royalties ना सिर्फ देगी बलकि royalties को oppose करने वाली marketplace जैसे की OpenSea, Looks Rare, X2, Y2 को अपने platform पर ban कर देगी 30. September के बाद से Rarible अपने platform पर OpenSea, Looks Rare और X2, Y2 की orders aggregate नहीं करेगी इस announcement के बाद अचानक Rarible की trading volume में बड़ा उच्छाल देखा गया Tap Radar की report के मताबिक 24 घंटों में Rarible की trading volume 45,000 डॉलर के आक्रे को छूते हुए करीब 585% बढ़ गई हाला कि बाखी platforms के मुकाबले Rarible की trading volume का figure छोटा था लेकिन अगर सिर्फ percentage figure को देखा जाए तो उस मामले में Rarible ने OpenSea और Looks Rare दोनों को पीछे छोड़ दिया है जिनकी trading volume में 24 hours में 19% और 74% की गिरावर तर्च की गई है royalties को लेकर marketplace के ऐसे ही रवाईय की वज़े से जुलाई में Ethereum-based NFT projects की royalties दो साल के सबसे निचले सर पर आ गई थी इस पर और साथा जानकारी के लिए रुक करते हैं हमारे special guest यश कावरे का Welcome to 3.TV यश यश Yuga Labs OpenSea पर अपनी NFTs की trading ब्लॉक कर रहा है तो वही 30.September से Rarible भी OpenSea, Looks Rare और X2Y2 के aggregator orders लेना बंद कर देगी ऐसे में NFT community एक जुट होकर royalty के समर्थन में सामने आ रही है आप इस सब को कैसे देखते हैं? So yeah, with the blur coming in, we had started the royalty wars and who will be having zero royalty, etc., etc., and the trading fees So now as they are targeting the royalty fees of the collections as well, this step by Yuga Labs was pretty, you know, obvious CryptoPunks have been doing it for a long time, that's the reason we have wrapped CryptoPunks So real CryptoPunks are always on their own platform and being sold So probably Yuga has funds to do so, so they will be like, why not? And coming to the aggregation part of the Rarible, I don't think it would really make a difference to the NFT space Apart from, you know, because the volume over Rarible are also very little And the majority of the people are just using, you know, OpenSea or Blur But yeah, Rarible played an important role, but with the whole NFT space going down, like with the volumes and all going down I feel like it won't really make any difference for now So probably in the next bull run, we might be able to see something that will make a difference in this space But yeah, for now, Rarible stopping the aggregation does not make any difference That's my opinion Thank you so much for having us talking about it and giving us some time for our quality Snoop Dogg in the know, it's not so many songs and albums released, as many NFTs launchers are launching You know, Snoop Dogg is the first BAYC themed footwear NFT Snoop Dogg is the first time doing Skechers brand collaborate with Skechers And this time Snoop Dogg is the board of Yacht Club NFT Dr. Bombay Theme Skechers लेकर आ रहे हैं हाल ही में Skechers की website पर launch की गई streetwear shoe collection जिससे Snoop Dogg की पसंदीदा BAYC NFT की images और patterns के साथ style किया गया था इससे पहले एक अगस्त को Skechers की collectors edition capsule collection launch की गई थी लेकिन उस collection से काफी अलग है ये latest OG capsule इस collection में footwear को काफी simple लेकिन versatile तरीके से design किया गया है ताकि इन्हें everyday outfits के साथ team up किया जा सके इस footwear collection में Snoop Dogg की favorite patented comfort technology का इस्तेमाल कर hands-free slip-in footwear भी design किये गए हैं यह तो Snoop Dogg अपनी BAYC NFT पर themed restaurant और ice cream ला चुके हैं basketball men's world cup की NFTs धूम मचाएंगी basketball fever जोरो शोरो पर है क्योंकि 32 देशों के बीच खेले जाने वाला basketball men's world cup 25 अगस को शुरू हो गया है इस world cup को Philippines, Japan और Indonesia मिलकर host कर रहे हैं और इसका final 10 September 2023 को खेला जाएगा International Basketball Federation FIBA ने इस world cup के मद्दे नजर Web3 SaaS platform Willi के साथ मिलकर distinctive digital collectibles की एक series introduced की है जोसे 21st August को launch किया गया था ये NFT collection total 4 types की होगी fans frenzy, national pride, ultimate, court side और golden glory इन 4 NFT collections को खास fans और collectors के लिए बनाया गया है जिसमें अलग-अलग teams और host countries के flavors, colors और cultures का संगम होगा ये 4 collection आप FIBA World Cup NFT Shopify store से खरीज सकते हैं इन्हें Shopify आप के जरिए Polygon पर mint किया जा सकता है और Willi wallet से access किया जा सकता है तो sports और technology के इस convergence का लुट उठाइए और basketball men's world cup enjoy कीजिए Well, that's all in this episode of NFTverse वक्त आ गया है आपसे विदा लेने का लेकिन NFT की दुनिया से ऐसी और मज़दार खबरे मैं रुची शर्मा आपके लिए हर हफते लाती रहूंगी Till then, do like, share and subscribe to 3.2 TV और इसी तरह की interesting updates के लिए लॉग उन करे हमारी website www.3verse.tv.io पर या फिर हमारा QR code scan करें